Hello students, my name is Manisha and welcome to my YouTube channel. Students, आज से हमारा जो अकाउंटिंग का जो है हमारा चैप्टर स्टार्ट होगा जिसका नाम है contemporary issues in management accounting. इसके अंदर हम बात करेंगे Price Level Accounting के बारे में। इसमें स्टूडेंट सेकंड जो हमारा पार्ट होगा वो हमारा होगा एक्टिविटी बेस्ड कॉस्टिंग के बारे में, जिसके ऊपर मैंने ऑलरेडी वीडियो जो है बनाई हुई है। मैं उसका लिंक आपको आई बटन में ऊपर दे दूंगी, आप वहां से जो है उस वीडियो को देख लीजिएगा। तो स्टूडेंट्स, इस चैप्टर में हम बात करेंगे, इस चैप्टर की हमारी जो वीडियोस होंगी ये हमारी कम से कम मतलब कि मैक्सिमम हमारी जो इसमें वीडियोस होगी वो आठ होगी। आठ वीडियोस के अंदर जो है हमारा ये चैप्टर जो है कंप्लीट होगा। तो मैं आपको थोड़ा ओवरव्यू बता देती हूँ कि हम उन आठ वीडियोस में क्या-क्या कंप्लीट करेंगे। तो इस चैप्टर में हम बेसिकली Inflation के बारे में पढ़ेंगे, deflation के बारे में पढ़ेंगे, फाइनेंशियल स्टेटमेंट के बारे में पढ़ेंगे हम इसमें, और Inflation accounting के बारे में। उसके बाद हम इसमें पढ़ेंगे methods and techniques of price level accounting, इनके बारे में पढ़ेंगे। और आगे जो ये मेथड दिए गए हैं इनके आगे भी हमें जो है मैकेनिज्म जो है ये दिया गया है, ये हम पढ़ेंगे। और उसके बाद हम इसमें स्टूडेंट्स आगे इसमें हम कवर करेंगे अपने जो मेथड्स हैं ये, ठीक है, और एडजस्टमेंट जो है इसमें दी गई है, ये सब हम पढ़ेंगे। और जो हमारा लास्ट वीडियो होगी उसके अंदर हम बात करेंगे advantages and disadvantages of price level accounting. तो I hope कि आप सबको ये ओवरव्यू थोड़ा जो है आपको क्लियर हो गया होगा कि हम इसमें क्या-क्या पढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं हमारा आज का topic contemporary issues in management accounting, ठीक है। तो सबसे पहले तो स्टूडेंट्स मैं आपको एक बात क्लियर कर दूं इसमें कि जो ये Price Level Accounting है इसका दूसरा नाम क्या है, Inflation accounting, ठीक है। तो इसका दूसरा नाम जो क्या है, Inflation accounting के नाम से भी हम इसको जानते हैं, ठीक है। तो ये एग्जाम में आपके पास, अ, Price Level Accounting के उससे भी आ सकता है और Inflation accounting के उससे भी आ सकता है नाम से, ठीक है। तो अब आपको इसमें कंफ्यूज होने की कोई जरूरत नहीं है, ये दोनों ही एक ही हैं, ठीक है। तो इस चैप्टर में हम ज्यादातर यूज करेंगे Inflation का, ठीक है, तो इसलिए मैंने आपको ये पहले ही क्लियर कर दिया है। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं हमारी आज की वीडियो। तो सबसे पहले तो अगर मैं आपको पूछूं फॉर एग्जांपल कि आप आज मार्केट में गए हो, ठीक है, और आपने जो है कोई प्रोडक्ट परचेज किया है, ठीक है, तो मान लीजिए आपने वो सौ रुपये में परचेज किया है, तो क्या आने वाले टाइम में, ठीक है, आने वाले टाइम में एक महीने बाद, दो महीने बाद या छह महीने बाद भी अगर आप उस प्रोडक्ट को फिर से लेने जाओगे तो क्या वो आपको सौ रुपये में मिल जाएगा? बिल्कुल भी नहीं मिलेगा, ठीक है। जाहिर सी बात है कि कीमत उसका जो प्राइस है वो बढ़ा हुआ ही होगा, ठीक है। ऐसा तो सिर्फ नाइन्टी मतलब कि टेन परसेंट ही चांस है कि उसका प्राइस जो है वो कम हो गया होगा शायद, लेकिन ज़्यादातर बढ़ने का चांस ही होता है। तो जो ये कम और ज़्यादा का जो होता है, चेंजेस होते हैं ये, ठीक है, ये क्या करते हैं, आर्थिक स्थितियां जो है हमारी उत्पन्न करते हैं ये, ठीक है, इकोनॉमिक में। तो कौन कौन सी होती हैं? Inflation होती है और deflation होती है, ठीक है। तो inflation को हम हिंदी में क्या बोलते हैं? मुद्रास्फीति, एंड deflation को क्या बोलते हैं? अपस्फीति। तो अब देख लेते हैं कि inflation क्या होती है। Inflation क्या होती है? जिस स्थिति में सामान्य मूल्य स्तर में निरंतर वृद्धि होती है उस स्थिति को मुद्रास्फीति कहते हैं। मतलब कि सिंपल लैंग्वेज में मैं आपको बताऊं कि जो प्राइस हैं उनमें लगातार जो है उनमें आ, उनका लगातार बढ़ना, ठीक है, मतलब कि प्राइजेस जो भी हैं उनमें लगातार वृद्धि होना, लगातार उनका बढ़ना क्या है हमारा inflation होता है, ठीक है। तो इसी का उल्टा क्या है? deflation. अब deflation में क्या होता है, जैसे कि इसमें क्या था कि प्राइस में लगातार बढ़ना जो है प्राइजेस का, वो क्या होता है? Inflation. तो deflation क्या होता है कि प्राइजेस का लगातार कम होना, ठीक है, कम भी होते हैं, ठीक है, लगातार कम होना क्या होता है? deflation होता है, ठीक है। तो आगे इसमें देख लेते हैं कि आगे क्या है। अब आपको inflation और deflation जो है अच्छे से समझ आ गया होगा, ठीक है। तो आगे अगर मैं बात करूं इसमें फाइनेंशियल स्टेटमेंट के बारे में हम इसमें पढ़ेंगे, ठीक है, वित्तीय विवरण। तो फाइनेंशियल स्टेटमेंट क्या होता है? सबसे पहले तो फाइनेंशियल स्टेटमेंट का मतलब क्या है? बैलेंस शीट और इनकम स्टेटमेंट से है, ठीक है, बैलेंस शीट और इनकम स्टेटमेंट से है फाइनेंशियल स्टेटमेंट का मतलब, ठीक है। तो अब देखो बैलेंस शीट क्या होती है। तो बैलेंस शीट जो है ये कॉमर्स का बेसिक ही है। अगर आपने जो है इसको पढ़ा होगा प्लस वन में, प्लस टू में, ठीक है, तो आपको ये पता होगा, ठीक है। तो चलिए मैं आपको फिर भी बता देती हूँ बैलेंस शीट क्या होता है। जैसे कि फॉर एग्जांपल कोई भी कंपनी है, ठीक है, कोई भी कंपनी है, वो क्या करती है, वो साल के एंड में जो है अपनी बैलेंस शीट को जो है मेंटेन करती है। उस बैलेंस शीट से जो है उस कंपनी को पता चलता है कि उसने पूरे साल में कितने प्रॉफिट अर्न किए, कितना उसको लॉस हुआ, ठीक है, ये सब जो है उसको पता चलता है साल के एंड में, मतलब कि कितनी उसकी एसेट हैं, कितने उसके लाइबिलिटीज हैं, ठीक है, क्या उसने कमाया, क्या उसने गवाया, ये सब हमें बताता है कौन? बैलेंस शीट। उसके बाद इनकम स्टेटमेंट। अब इनकम स्टेटमेंट क्या होता है? एक विशेष अवधि के दौरान उस संस्था द्वारा उपलब्ध किए गए संचालन या फिर ऑपरेटिंग परिणामों को प्रदर्शित करता है कौन? Income statement. इनकम स्टेटमेंट क्या करता है कि एक विशेष अवधि के दौरान, एक स्पेशल जो है टाइम पीरियड में संस्था जो है मतलब कि कंपनी द्वारा क्या करता है, ये ऑपरेटिंग रिजल्ट को जो है शो करता है, ठीक है। उसके बाद अब मैंने आपको बता ही दिया कि Price Level Accounting को ही हम Inflation Accounting बोलते हैं, ठीक है। तो आगे हम बात करेंगे इसमें Inflation Accounting क्या होती है हमारी, ठीक है। अभी तो हमने पढ़ा कि inflation क्या होता है, deflation क्या होता है, ठीक है। तो अब हम इसमें पढ़ेंगे Inflation Accounting क्या होती है या फिर Price Level Accounting क्या होती है। तो देख लेते हैं, ये लेखांकन की एक विशेष तकनीक है जिसका यूज उच्च मुद्रास्फीति की अवधि के दौरान किया जाता है। तो मुझे पता है कि आपको इससे कुछ समझ नहीं आया, तो मैं आपको सिंपल लैंग्वेज में बताती हूँ अभी, ठीक है, कि जैसे कि किसी भी प्रोडक्ट की या पूरे प्रोडक्शन की ठीक है, जैसे कि कोई भी प्रोडक्ट है या फिर प्रोडक्शन है, उसके जो भी प्राइजेस हैं, ठीक है, उनमें जो भी चेंजेस हो रहा है उसका कंपनी की बैलेंस शीट पे अफेक्ट पड़ता है। ठीक है, मतलब कि जैसे कि प्रोडक्शन है, कोई भी प्रोडक्ट है, ठीक है, उनके प्राइजेस में जो भी चेंजेस हो रहे हैं, ठीक है, जो भी मतलब कि चेंजेस हो रहे हैं, जो भी वृद्धि हो रही है, उनका जो अफेक्ट है वो सीधा किसके ऊपर पड़ता है, कंपनी की बैलेंस शीट के ऊपर पड़ता है। ठीक है, तो उस अफेक्ट को, उस चेंजेस को शो करना क्या होता है हमारा Inflation accounting कहलाता है। ठीक है, अभी inflation पढ़ा हमने कि inflation क्या है, कि प्राइसेस में लगातार जो है वृद्धि होना क्या है हमारा inflation है। तो inflation accounting क्या है, सिंपल यही पता चल रहा है, नाम से ही पता चल रहा है कि inflation accounting क्या है, कि जो भी प्राइसेस में वृद्धि हुई है, जो भी इंक्रीज हुए हुए हैं प्राइस, उनको जो है शो करना वो क्या है हमारा inflation accounting है। ठीक है, तो आई होप स्टूडेंट्स कि आज की वीडियो आपके लिए यूजफुल रही होगी। एंड ये हमारा जो है बेसिक था इस चैप्टर का। एंड नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे methods of price level accounting के बारे में। तो नेक्स्ट वीडियो देखने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। एंड नेक्स्ट वीडियो में जल्दी मिलेंगे हम इसी टॉपिक के साथ। एंड तब तक थैंक यू सो मच।